नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज सतारह मार्च 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। आज की टॉप टेन शाम की ताज़ा खबरें, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने पहली न्यूज़ है, हिमाचल प्रदेश भाजपा सांसद रामस्वरूप शर्मा की संदिग्ध मौत, दिल्ली आवास में फंदे से लटकी मिली लाश। तो हिमाचल के मंडी से सांसद रामस्वरूप शर्मा ने गोमती अपार्टमेंट स्थित अपने फ्लैट में फांसी का फंदा लगाकर खुदकुशी जो है कर ली। उनका शव बुधवार सुबह कमरे से मिला है। कर्मचारियों ने सुबह लगभग साढ़े सात बजे मामले की जानकारी पुलिस को दी थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने जब दरवाज़ा तोड़ा तो देखा कि अंदर वह फांसी के फंदे से लटके हुए हैं। उन्हें कंधे से नीचे उतारकर तुरंत राम मनोहर लोहिया अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। उनके कमरे के अंदर से काफ़ी मात्रा में दवाइयां मिली हैं। भाजपा सांसद रामस्वरूप के आकस्मिक निधन पर हिमाचल प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि महोत्सव के कार्यक्रम जो है रद्द कर दिए गए हैं। अब सिर्फ जलेब निकली निकलेगी। प्रदेश विधानसभा में भी आज की कार्रवाई कल तक शोक में स्थगित कर दी गई है। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में शारीरिक शिक्षकों के सृजित नहीं होंगे पद। तो हिमाचल प्रदेश में जिन स्कूलों में शारीरिक शिक्षकों के पद सृजित नहीं है, वहां पर पद जो है सृजित करने का सरकार का कोई विचार नहीं है। विधायक वीरभद्र सिंह, विनय कुमार, पवन कुमार काजल और रामलाल ठाकुर ने के सवाल के लिखित जवाब में शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि प्रदेश के स्कूलों में कला शिक्षकों के सतारह सौ सतारह और शिक्षकों शारीरिक शिक्षकों के जो है अठारह सौ इक्यासी पद रिक्त हैं। रिक्त पद भरने का मामला जो है विचाराधीन है। बताया कि पीईटी से डीपीई के एक सौ बहत्तर पदों को पदोन्नति के माध्यम से भरने की प्रक्रिया जारी है। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल शिवरात्रि महोत्सव के कार्यक्रम रद्द, विधानसभा की कार्रवाई भी स्थगित। तो भाजपा सांसद रामस्वरूप शर्मा के आकस्मिक निधन पर हिमाचल प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि महोत्सव के कार्यक्रम रद्द कर दिए गए हैं। अब सिर्फ जलेब निकलेगी। प्रदेश विधानसभा में भी आज की कार्यवाही कल तक जो है शोक में स्थगित कर दी गई है।
2014 में पीएम मोदी ने जब कहा था, अरे भाई रामस्वरूप तुम भी जीत गए, तो अरे भाई रामस्वरूप तुमने मंडी सीट कैसे जीत ली, मोदी जी आपके आशीर्वाद से विजय मिल गई, बहुत खूब। यह कहते हुए नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के मंडी संसदीय सीट के भाजपा सांसद रामस्वरूप से गले मिले थे और उनकी पीठ थपथपाई थी। 2014 में मंडी सीट को लेकर भाजपा भी आशान्वित नहीं थी। शुरू में भाजपा नेता भी प्रदेश में तीन लोकसभा लोकसभा सीटों पर जीत मानकर चल रहे थे, लेकिन चुनाव नतीजों में चारों सीटें भाजपा के खाते में आई थी। अगली न्यूज़ आपकी कि खुले में शराब पी तो पाँच सौ रुपये जुर्माना, पंचायत ने लिया बड़ा फैसला। तो हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के विकास खंड बमसन की ग्राम पंचायत डबरहेड़ा में लोगों को खुले में शराब पीना महँगा पड़ेगा। पंचायत ने ऐसे व्यक्ति के पकड़े जाने पर पहली बार पाँच सौ रुपये तक का जुर्माना और दूसरी बार पकड़े जाने पर कानूनी कार्रवाई का प्रावधान किया है। इसके अलावा कोई शराब पीकर हुड़दंग करता है तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। पंचायत में फेरी लगाकर सामान बेचने वालों की जो है कोविड नाइन्टीन एक्टिव रिपोर्ट साथ लानी होगी। अगली न्यूज़ आपकी कि मॉडर्न एजुकेशन कॉलेज शिमला को लौटानी लौटानी होगी वसूल की गई अधिक फीस। तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला स्थित मॉडर्न एजुकेशन कॉलेज शिमला को विद्यार्थियों से अधिक वसूली गई फीस लौटानी होगी। निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग की अदालत ने मंगलवार को मामले की सुनवाई करते हुए यह फैसला सुनाया। निजी संस्थान को आदेशों का पालन करने के लिए जो है तीस दिन का समय दिया है। आयोग के आदेश नहीं मानने पर संस्थान पर जो है पंद्रह हज़ार रुपये का अलग से जुर्माना भी किया गया है। इसके अलावा विद्यार्थियों को कानूनी लड़ाई लड़ने की एवज में भी पंद्रह हज़ार रुपये देने होंगे। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में खाद्य उत्पादों पर आज से मिलेगी बीस प्रतिशत छूट। तो हिमाचल खाद्य मंडल अपने ग्राहकों को बीस प्रतिशत छूट देगा। यह छूट सतारह मार्च से इकतीस मार्च तक जारी होगी। खादी भंडार कोतवाली बाजार धर्मशाला के प्रबंधक प्रमोद कुमार चौहान ने बताया कि गांधी जयंती के अवसर पर खाद्य वस्तुओं की बिक्री पर ग्राहकों को 20 प्रतिशत छूट शुरू की गई थी। इस दौरान करीब पचानवे दिन तक ग्राहकों को जो है बीस छूट बीस प्रतिशत छूट देने का प्रावधान रखा गया था, लेकिन इनमें से तेरह दिनों की छूट को मार्च माह के लिए रखा गया था। अगली न्यूज़ आपकी कि चिंतपूर्णी मंदिर में गाड़ी ने कुचले दो श्रद्धालु, भीड़ में खोया कंट्रोल, ब्रेक की जगह जगह दबाया एक्सीलेटर। तो चिंतपूर्णी मंदिर की लिफ्ट के पास बुधवार दोपहर को एक दर्दनाक हादसा हुआ। एक लर्निंग स्टिकर लगी हुई गाड़ी शंभू बैरियर से होते हुए मुख्य बाजार की ओर आ रही थी, तभी लिफ्ट और तीन नंबर गेट के पास गाड़ी चला रहा व्यक्ति श्रद्धालुओं की भीड़ को देखकर हड़बड़ा गया और गाड़ी की ब्रेक की जगह एक्सीलेटर दे दिया, जिससे सड़क पर चले हुए दो श्रद्धालु गाड़ी की चपेट में आ गए तथा गाड़ी सड़क के किनारे लगी पानी के नल से जाकर टकरा गई और रुक गई।
इससे और नुकसान होने से बच गया। वहां चले हुए स्थानीय लोगों और श्रद्धालुओं ने एक व्यक्ति को गाड़ी के नीचे से निकाला और पुलिस को जानकारी दी। पुलिस उन्हें प्राथमिक चिकित्सा दिलवाने के लिए सिविल हॉस्पिटल चिंतपूर्ण ले गई। वहां से डॉक्टरों ने उन्हें प्राथमिक चिकित्सा देकर उनकी हालत को देखते हुए क्षेत्रीय अस्पताल ऊना रेफर कर दिया। अगली न्यूज़ आपकी कि वित्तीय लाभ और पेंशन बहाली को कर्मचारियों का व्रत, सरकार के खिलाफ नारेबाजी। तो चंबा से न्यूज़ है कि एनपीएस कर्मचारी महासंघ की चंबा जिला इकाई ने आज शिमला में पुरानी पेंशन बहाली और केंद्रीय तर्ज पर वित्तीय लाभ की मांग को लेकर जारी पेंशन व्रत के समर्थन में काले बिल्ले लगाकर काम किया। इस दौरान पीडब्ल्यूडी मंडल चंबा कार्यालय में मांगों के समर्थन में कर्मचारियों ने नारेबाजी भी की। इस प्रदर्शन में जिले के विभिन्न सरकारी विभागों में कार्यरत कर्मचारियों ने हिस्सा लिया। एनपीएस कर्मचारी महासंघ चंबा जिले के प्रधान सुनील जरियाल ने का कहना है कि सरकार द्वारा उनकी मांगों को लेकर केवल आश्वासन ही दिए जा रहे हैं। सरकार से कोई कई बार जो है पत्राचार करने के बावजूद बजट में इनको लेकर कोई उल्लेख नहीं किया गया है। अगली न्यूज़ आपकी कि पुरानी पेंशन बहाली को हल्ला बोल कर्मचारी संघों ने नई पेंशन का किया विरोध, पुरानी करो बहाल। तो नोहराधार से न्यूज़ है कि नई पेंशन योजना कर्मचारी संघ हिमाचल प्रदेश के आह्वान पर जिला सिरमौर के विभिन्न शिक्षक संगठनों, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय प्रवक्ता संघ, हिमाचल प्रदेश राजकीय अध्यापक संघ, हिमाचल प्रदेश कला संघ आदि शिक्षक संघ के अतिरिक्त विभागों के कर्मचारियों ने काले रिबन बांधकर नई पेंशन योजना का डटकर विरोध किया। इसी कड़ी में नौहराधार खंड में भी कर्मचारियों ने काले रिबन लगाकर विरोध किया। संघों ने सरकार से निवेदन किया कि जल्द ही पुरानी पेंशन योजना को जो है बहाल किया जाए। अगली न्यूज़ आपकी कि फतेहपुर उपचुनाव की घोषणा 22 को संभव, तिथियों का खाका केंद्रीय चुनाव आयोग भेजा। तो फतेहपुर विधानसभा उपचुनाव के लिए 22 मार्च के आसपास घोषणा संभव है। कांग्रेस नेता सुजान सिंह पठानिया के देहांत से खाली हुई इस सीट के उपचुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने संभावित तिथियों का खाका तैयार कर लिया है। इसे केंद्रीय चुनाव आयोग को फाइनल मंजूरी के लिए भेजा गया है। हालांकि केंद्रीय चुनाव आयोग इसमें बदलाव कर सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग से की गई सिफारिश के अनुसार 22 मार्च को उपचुनाव की घोषणा होगी। इसके साथ समूचे कांगड़ा जिले में आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू हो सकती है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना के बढ़ते मामलों पर पीएम मोदी से सीएम जयराम की चर्चा, बोले 20 मार्च के बाद जरूरत पड़ी तो सरकार करेगी ये काम। तो देश और हिमाचल प्रदेश में कोरोना के मामले दोबारा से बढ़ने लगे हैं। कोरोना के कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक की है। प्रधानमंत्री मोदी ने कोरोना वैक्सीनेशन को बढ़ाने व गाँव में टेस्टिंग को बढ़ाने, कोरोना टीकाकरण को गंभीरता से लेने को कहा है। पीएम ने दवाई और कड़ाई भी कड़ाई के भी जो है निर्देश मुख्यमंत्री को दिए हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने बैठक में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन व आरटीपीसीआर टेस्ट को बढ़ाने की बात कही है। वैक्सीन की वेस्टेज नहीं होनी चाहिए।
वैक्सीन की वेस्टेज नहीं होनी चाहिए, इस पर प्रधानमंत्री ने बल दिया। माइक्रो कंटेनमेंट जोन बनाने को कहा गया है, कंट्रैक्ट ट्रेसिंग करने को भी कहा गया है ताकि कोरोना संक्रमण को बढ़ने से रोका जा सके। प्रदेश में होने वाले मेलों में एसओपी का पालन किया जाएगा। पॉलिटिकल व अन्य समारोह पर रोक को लेकर दो से तीन दिनों बाद स्थिति को देखते हुए निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि 20 मार्च के बाद 20 मार्च के बाद अगर ज़रूरत पड़ी तो सख्ती की जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि पंजाब में बढ़ रहे कोरोना मामलों पर भी हिमाचल जो है चिंतित है। अगली न्यूज़ आपकी कि दसवीं व बारहवीं की परीक्षा में पिछले वर्ष की तुलना में अट्ठाईस हज़ार अधिक परीक्षार्थी देंगे परीक्षा। तो धर्मशाला से न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की दसवीं व बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं जो है अप्रैल महीने से आरंभ हो रही हैं। ऐसे में स्कूल शिक्षा बोर्ड ने तैयारियाँ जो है शुरू कर दी हैं। हालाँकि दोनों ही कक्षाओं में पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष बोर्ड विद्यार्थियों की संख्या में इजाफा हुआ है। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष दसवीं व बारहवीं की कक्षा में करीब अट्ठाईस हज़ार अधिक परीक्षार्थी परीक्षा देने के लिए बैठेंगे। अगली न्यूज़ आपकी कि ऊना में सेना भर्ती रैली शुरू, देश सेवा का जज्बा लिए पहले दिन दौड़े बिलासपुर के युवा। तो दोस्तों ये थी आज सतारह मार्च 2021 की शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।